मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। मित्रों, ये चैनल आपका है, आपके लिए, आप ही इसका मूल कारण है। तभी तो आपसे निवेदन करता हूं कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं और शेयर ज़रूर करें। अपने जीवन में शेयर करके सुख समृद्धि और सौभाग्य लाएं और जो आपका शेयर देख रहा है उसके जीवन से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता को मिटाएं। शेयर ज़रूर करें। और हम हाजिर हैं आपके लिए लेकर के Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल, शनिवार 9 October 2021 आपका राशिफल, जिसमें हम आपको बताएंगे आपके जीवन का हाल। राशिफल में आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार उपाय, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे, साथ ही साथ आपको बताएंगे lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटके में दूर भगाए। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है शनिवार का, तारीख है 9 October 2021, अश्विन शुक्ल तृतीया पर। चंद्रमा तुला राशि और विशाखा नक्षत्र में रहेंगे। लकी नंबर जो रहेगा वो रहेगा 6, लकी कलर रहेगा गुलाबी, लकी दिशा जो रहेगी वो रहेगी आग्नेय यानी कि साउथ ईस्ट। rahu kaal रहेगा सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से लेकर दस बजकर इकतालीस मिनट तक। भद्रा रहेगी शाम को छः बजकर बीस मिनट से लेकर अगले दिन सुबह चार पचपन तक। रवि योग रहेगा, बहुत ही विशेष योग, सुबह छः बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर शाम को चार बजकर सैंतालीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त यानी कि लकी मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा सुबह सात अड़तालीस से लेकर सुबह नौ बजकर तेरह मिनट तक। और विशेष क्या है, ध्यान से सुनिएगा, चतुर्थी तिथि का क्षय हो रहा है, तो आज ही के दिन यानी कि शनिवार के दिन ही 9 October 2021 को चंद्रघंटा पूजन भी किया जाएगा, विनायक चतुर्थी भी मनाई जाएगी और माता कूष्मांडा का पूजन भी किया जाएगा। लेकिन चतुर्थी तिथि क्षय है, विशेष दिन है माता चंद्रघंटा का और हमारा स्पेशल उपाय भी माता चंद्रघंटा से ही जुड़ा हुआ है, नवरात्र के तृतीया से ही जुड़ा हुआ है। अपार धन की प्राप्ति के लिए, अटूट धन की प्राप्ति के लिए क्या आप भी अमीर बनना चाहते हैं? तो राशिफल को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में मेष राशि वालों, कामकाज में सहयोग मिलेगा, हर काम पूरा होगा, जल्दबाजी से बचें आप, सावधान रहें, दुर्घटना के योग हैं, व्यवसायिक विरोधी जो हैं वो परास्त होंगे, प्रेम जीवन में मधुरता आएगी। एक छोटा सा उपाय करें, कलाई पर काला धागा बांधें। बात करेंगे राशि नंबर 2 वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों आर्थिक लाभ के योग हैं, नए लोगों से संपर्क फायदा देगा, यात्रा के योग हैं, आंखों की समस्या से कुछ परेशान रहेंगे, संपत्ति के काम लाभ देंगे, संतान की चिंता रहेगी। एक छोटा सा उपाय करें, धर्मस्थल में नारियल चढ़ाएं। बात करेंगे तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों सेहत पर ध्यान दें, भागदौड़ अधिक रहेगी, व्यवसाय के विस्तार की योजना बनाएंगे, कामकाज को लेकर पेशेवर व्यक्ति से सलाह लेंगे, घर परिवार की चिंता रहेगी। एक विशेष उपाय करें, काले रंग के जूते पहनें। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों तबीयत खराब रहेगी, मानसिक तनाव रहेगा, जायदाद से संबंधित मामले निपटेंगे, जोखिम लेने से आपको बचने की सलाह देता हूं, हानि की आशंका है, पिता के साथ रिश्तों में मधुरता आएगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें कर्क राशि वालों, पश्चिम मुखी होकर प्रेम का जाप करें, शनि के बीज का जाप। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो के। सिंह राशि वालों करियर में लाभ मिलेगा, लाभ के योग हैं, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, कीमती चीज़ें संभाल कर रखें, जोखिम लेने से बचें, हानि के योग हैं। कुंवारों को शादी का प्रस्ताव मिलेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वो ये कि जेब में उड़द के दाने रखें। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी वर्गो की। कन्या राशि वालों निवेश से लाभ होगा, मकान बदलने के योग हैं, सामाजिक सम्मान बढ़ेगा, संतान से शुभ समाचार मिलेगा, मन में चिंता और भय रहेगा, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, नाभि पर सरसों का तेल लगाएं। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। तुला राशि वालों धन प्राप्ति सुगम रहेगी, पुराने निवेश से लाभ होगा, वाद विवाद से बचें, मानसिक तनाव से परेशान रहेंगे, अनजाने में बड़ी गलती कर सकते हैं ऐसी संभावना है, संभल कर काम करें, ये सलाह है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, पूजा घर में पीपल का पत्ता चढ़ाएं। बात करते हैं आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों खर्चों में वृद्धि होगी, जोखिम लेने से बचना होगा आपको, नए लोगों से सतर्क रहें, आलस्य की अधिकता रहेगी, सेहत कमज़ोर रह सकती है, वाद विवाद से आपको बचना होगा और बुरे संगति से हानि हो सकती है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, काली मिर्ची के दाने जो हैं वो कपूर से जला दें। बात करते हैं नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस के। धनु राशि वालों फंसा हुआ धन आपको वापस मिल सकता है, उन्नति संभव है, हर निर्णय सोच समझ करके लें, खुद पर भरोसा रखें, जीवन खुशियों से भरा रहेगा, परिजनों के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, सिक्के पर नील लगाकर तिजोरी में रखें। बात करते हैं दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की। मकर राशि वालों खर्चों में बढ़ोतरी होगी, मन की बात हर किसी को बताने से बचें, नई योजना बनाएंगे, कार्यप्रणाली में सुधार आएगा, मेहनत अधिक करनी पड़ेगी, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, स्टील के लोटे में पानी भरकर घर की पश्चिम दिशा में रखें। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों किसी को नुकसान पहुंचाने से बचना होगा आपको, निवेश से लाभ होगा, लोगों का सहयोग मिलेगा, शत्रु भी परास्त होंगे, शारीरिक कष्ट की संभावना है, गुस्से और भाषा पर नियंत्रण रखें। छोटा सा उपाय जरूर करें, बादाम वाला दूध पिएं। बात करते हैं बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की। मीन राशि वालों कामकाज में कुछ रुकावट आ सकती है, वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करना होगा आपको, आंखों में समस्या से परेशान रहेंगे, मन में चिंता रहेगी, वाद विवाद से आपको बचने की मैं सलाह देता हूं, अन्यथा मान हानि की संभावना है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वो ये कि नीले रंग का पेन जेब में रखें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो अपार धन संपत्ति आपको प्राप्त करवाए। अपार धन संपत्ति की प्राप्ति कैसे होगी?
देखिए, बहुत ही विशेष दिन है, बहुत विशेष दिन है, माता चंद्र घंटा का दिन है, साथ ब साथ माता कुष्मांडा का भी दिन है और इसी को ही सिंदूरी तृतीया भी कहते हैं। बहुत ही विशेष दिन। क्या करना है आपको? देवी चंद्र घंटा पर आपको कमल गट्टे चढ़ाने हैं और चढ़े हुए जो कमल गट्टे हैं वो तिजोरी में स्थापित कर दीजिए और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए। मंत्र है ओम मदन सुंदर्य नमः। आश्वस्त कर रहा हूं आपको, अपार धन की प्राप्ति होगी निश्चित ही। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें आपका अपना channel Kamal Nandlal YouTube, Facebook और आईजीटीवी नेटवर्क पर। जाने से पहले आपसे ज़रूर कहूँगा कि चैनल आपका है, आपके लिए, आप इसका मूल कारण है। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए और जितना संभव हो उसे शेयर ज़रूर करें। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय, हर हर महादेव।